कैसे हैं आप सभी दोग आज मैं बनाने वाली हूँ भरवा बैगन या फिर मैं साले वाले बैगन भी बोल सकते हैं आप लोग सो फाइनली मैं बना रही हूँ स्ट्रीट फूर्जाई का चैनल है उसमें की रेसिपी मैं काफी टाइम से इंतजार कर रही थी इसका के मैं आउंटी की कोई एक रेसिपी जरूर बनाओ और अपने चैनल पर अप्लोड करूँ तो फाइनली फाइनली आज वो दिन आ गया और पर मैं ट्राइ कर रही हूँ भरवा बैगिन तो जैसे की आउंटी ने बताया था इस तरीके से ब्रिंजॉल जो है काटने चाहिए और वैसे भी ना ये डंडी अगर हम लोग रखते है ना इसकी तो काफी हेल्प हो जाती है जब इसको हम लोग फ्राइ करते हैं और दालते ह जो बैगन है ना वो काफी मल्टिपल साइजेस में है बहुत मुश्किल से मिले है ये तो मैंने का चलो ठीक है चलेगा जैसे भी है अब यहां पर उन्होंने जो है काले ना पड़े इसलिए उन्होंने लिंबू डाल दिया था तो उसी तरीकी से मैंने भी सेम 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 वही कि अब चलते हैं अपनी गैस की तरफ यहां पर मैंने तीन बड़े चममच ऑईल डाल दिया है जिस छोप आंटी ये वीडियो देखे और मुझे बताए मैंने इसमें क्या गलत किया है और क्या सही किया है आई होप सो अब इसमें मैं ये खड़े गरम मसाले एड़ कर रही हूं यहां पर मैंने एक मीडियम साइस की प्यास जो है वो कट कर लीती वो डाल रही हूं मैं मैं फ्राइ कर लेना है अच्छे से I'm so sorry मेरी बेटी बाहर खेल रही है तो उसकी काफी आवास आदी होगी पीछे से यहां पर मैंने लिया है पीनेट्स यह सभी कुछ मैंने जो है अं अच्छी तरह से वह रेड हो जाए थोड़ा सा उसके बाद हमें तिल खशकर दालना है और इसे हलका हलका भून लेना है और यह यहां पर जो है भून चुका है अच्छी तरह से अब हमें से स्विच आफ कर देना है फ्लेम को और इसे अलग से निकाल के रख देना है ताकि अच्छी तरह से पूरी तरह से थंडा हो जाए और थंडा होने के बाद हमें इसे पीस लेना है ग्राइन कर लेना है और यह देखिए मैं निकाल लिया है यह थंडा होने के बाद मैंने यहां पर इसे पीस दिया है ग्राइन कर दिया है कि बिल्कुल वैसी लग रहा है जैसा आंठी ने बताया था अपने वीडियो में और अब यहां पर हमने कुछ मसाले आड़ करेंगे सबसे पहले मैंने यहां पर लिया है वन बिग टेबल स्पून ऑफ जिंजर गालिक पेस्ट उसकी बाद मैंने यहां पर तीन बड़े चममच कोरियंड पाउडर लिया है धनिया प चममच लिया था टर्मेरिक पाउडर और साथी साथ हमें जीरा पाउडर लेना है यह भी मैंने एक छोटा चममच नहीं सौरी दो छोटा चममच समझो मैंने जीरा पाउडर लिया है और यहां पर मैं नमक डाल दूंगी अब बस हमें इन मसालों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है मुझे आंटी को बहुत सारा थांक्स पोलना है क्योंकि यह रेसेपी इतनी अच्छी बनी थी कि मेरे सारे घरवालों को बहुत पसंद आई है तो थांक यू अंटी इतनी अच्छी रेसिपी शायर करने के लिए और यहां पर हमारा मसाला जो है मिक्स हो चुका है अब हमें इसे बैगन में इस तरीके से फिल कर लेना है और फिल करने के बाद थोड़ा इसे प्रेस कर देना है दबा देना है ताके वो थोड़ा स्टिक हो अब मैं इस तरीके से सारे बैगन को फिल कर दूंगी अब चलते हैं हमारे फ्राइंग की तरफ यहां पर मैंने लिया है तीन बड़े चमश ओईल आइम सो शॉर अगर आंटी मेरा वीडियो देख रहे होगे तो बोलेंगे कि इसने बहुत कम तेल दिया है मुझे पता है बै तो बस अब यहां पर सिर्फ हमें जीरा डालना है और बस जीरा डालने के बार हमें जो हमारे सारे बैगन है और एक एक करके इसमें छोड़ देने हैं बैगन में इसमें अगर तेल जादा होना तो मतलब तेल इतना होना चाहिए कि बैगन उसमें फ्राइ होना चाहिए बट म यहां पर अब नेक्स्ट में क्या करूंगी जो हमारा मसाला है जो बच गया है उसमें थोड़ा सा पाने डाल के वो भी इसी में डाल दूंगी कि मसाला कर दुद्ध थो कि नदुद्य कर एक बहुत दूंगी से नहीं कम ऊटुद्ध आ तो सब में लगना चाहिए सलिगा अब मसाला डाल दिया है यहां पर मैंने साहरा मसाले में आपको ौपको पतला चाही है तो आप अपके हिसाब से रखेगा इसे हम दो मिनिट के लिए ढग देंगे दो मिनिट के बाद इसे देख लेंगे यह हमारा मसाला जो है पक रहा है अब इसमें हमें टामेटोस एड़ करने हैं यहां पर मैंने कुछ तीन से चार मीडियम साइज के टामेटोस लिए थे मुझे चॉप करने की जरूरत नहीं है क्योंकि जो मसाला है पूरा का पूरा टामेटो में ही जो टामेटो का पानी होता है उसी में ही पकना चाहिए इसलिए आप इसे रफली बड़ा बड़ा काटके भी डाल सकते हो अब बस इसे मिक्स करना है और इसे तकरीबन पांच मिनिट के लिए पकने के लिए चोड़ दिया था टेमेटो के पानी में पांच मिनिट के बाद अब हम इसे हटा कर देख लेते हैं जैसे कि आंटी ने अपने वीडियो में बताया था बैगन पक चुके है के नहीं हमें इस तरह से चाकु डाल कर चेक करना चाहिए तो यहां मुझे बै चाहिए पके है या नहीं तो देखिए यहां पर इसमानी से जो है मेरी चाहिए जो है वह अंदर चली गई ती अब इसमें जो है हम इंडी का ये पानी डाल देंगे और इंडी का पानी डालने के बाद मैंने फिर से एक बार अच्छी तरह से मिलाया और इसे धग दिया एक बार और यह पूरा रेड़ी था बस एक लास चीज वाकर थी कोतमी और यह धन्यापती जो है मैंने कट करके इसमें डाल दिये इसे मैंने मिक्स किया और बस धकन धग दिया ख्लेम और बहरा बैगन जो है वह रेड़ी हो चुका है और यह बहुत ही मजे का दिख रहा था ना उतना ही मज़े का यह बना था वहत ही ज़्यादा टेस्टी था इसके लिए आंटी थांक यू सो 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 वेरी मज़ बहुत ही अच्छी रेसिपी आपने हमारे साथ शेयर की है बहुत अच्छी पर नहीं गाइस आप सभी लोग एक पर ज़रू ट्राइ करना मैंने भी यह फर्स वाचिंग बाइ टेक एर